मैरवा siwan मुख्य मार्ग के विजयपुर गांव के समीप तेज रफ्तार में जा रही बिजली विभाग के SDO की गाड़ी ने अनियंत्रित होकर एक बाइक सवार में टक्कर मार दिया, जिससे वह गंभीर रूप से घायल हो गया। घटना के बाद वाहन चालक मौके से फरार हो गया। सूचना पर प्रभारी थाना अध्यक्ष राहुल कुमार सिन्हा दलबल के साथ मौके पर पहुंचकर स्कॉर्पियो गाड़ी को जब्त करते हुए मामले की छानबीन में जुट गए। इधर घटना के बाद स्थानीय लोगों की भीड़ उमड़ पड़ी। स्थानीय लोगों ने घायल को इलाज के लिए निजी अस्पताल में भर्ती कराया, जहां चिकित्सकों ने गंभीर हालत देखकर गोरखपुर रेफर कर दिया, जहां गोरखपुर जाने के दौरान उसकी मौत हो गई। मौत की सूचना मिलने पर परिजनों में चीख पुकार मच गया। मृतक की पहचान siwan के मुफस्सिल थाना क्षेत्र के छोटपुर गांव के 20 वर्षीय रजनीश कुमार के रूप में हुई है। स्थानीय लोगों की माने तो बाइक सवार siwan से मैरवा किसी काम के लिए जा रहा था, उसी दौरान तेज रफ्तार में जा रही अनियंत्रित स्कॉर्पियो ने टक्कर मार दिया, जिससे बाइक सवार की मौत गोरखपुर जाने के दौरान हो गई। इस संबंध में प्रभारी थाना अध्यक्ष राहुल कुमार सिन्हा ने बताया कि स्कॉर्पियो गाड़ी को जब्त कर लिया गया है। पुलिस शव को पोस्टमार्टम कराने में जुट गई है। फिलहाल परिजनों ने अभी तक आवेदन नहीं दिया है।